Hello student, welcome back to my channel comment से गीता। तो आज का जो TOPIC है यहाँ पे समकालीन मूर्तिकार हैं और यहाँ पर आपको तीन मूर्तिकार मिल जाएंगे, P.V_जानकीराम, S. धनपाल and जी रविंद्र रेड्डी। और ये तीनों ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पर अगर आप मेरिट बनाना चाहते हैं तो उसकी पूरी थ्योरी पढ़िए, ज़्यादा इतना बड़ा नहीं है, तो आप उसको डेली मिलेगा। यहाँ पर ये भी बता देती हूँ कि ज-, मूर्तिकार हों, चाहे आपके आधुनिक कलाकार हों, चाहे समकालीन कलाकार हों, आपको डेली क्लास मिलेगी। तो सभी लोग यहाँ पर 10 बजे एकदम शार्प टेन ओ क्लॉक टाइम से ज्वाइन हो जाइए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं यहाँ पर P.V_जानकीराम से। सभी को very good evening all of you. चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं यहाँ पर P.V_जानकीराम। तो यहाँ पर इनका जो टाइम पीरियड देख लेते हैं, 1930 से यहाँ पर 1995 है। तो यहाँ पर इनका टाइम पीरियड ज़रूर याद रखिएगा। और बाकी इनका जन्म है, स्थान तो आप ज़रूर याद रख लेना कि कौन से कलाकार कौन से स्थान से पढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो इनका जन्म है तो कौन से 1930 में चेन्नई में हुआ है। तो यानी कि P.V_जानकीराम कहाँ से हो जाएंगे, चेन्नई से हो जाएंगे। ठीक है, इनकी जो शिक्षा यानी कि इनकी शिक्षा भी चेन्नई से हुई है और इनका जन्म भी चेन्नई से हुआ है। इवन ये पढ़ाते भी चेन्नई में ही थे, government school of art Chennai में ये पढ़ाते थे। यानी कि शिक्षा और शिक्षण दोनों ही कार्य इन्होंने चेन्नई से ही किए हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि जो इनकी P.V_जानकीराम है उनकी जो प्रसिद्धि मिली है वो इनकी प्रसिद्धि मिली है धातु मूर्ति शिल्प। और धातु मूर्ति शिल्प में कैसी मूर्ति शिल्प में, यानी कि रिपूजे यानी कि उभार सतह वाली। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि रिपूजे को और किस नाम से जाना जाता है या रिपूजे क्या होता है, तो आप बता सकते हैं उभार सतह। अब हम बात करते हैं, यहाँ पर देखो मैंने नोट में लिख भी रखा है, तो आप देख सकते हैं सभी आकृतियां को यानी कि तांबे कॉपर, यानी कि जो इनका अगर हम माध्यम की बात करें, इनका जो प्रिय माध्यम था, जो इनका प्रमुख माध्यम था वो कौन सा था, तांबा था। ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इस तरह से पूछा जाएगा कि P.V_जानकीराम का प्रमुख माध्यम कौन सा है, तो आप बता सकते हैं कि कॉपर है। और इसी को ही सबसे ज़्यादा इन्होंने अपनी मूर्ति शिल्प में प्रयोग किया है। और कैसे प्रयोग किया है, इनकी जो बनाने की विधि है वो और मूर्तिकारों से अलग है, क्योंकि ये रिपूजे विधि में बनाया करते थे, यानी कि ठोक देकर। ठीक है, तो यहाँ पर ठोक देकर ये रिपूजे विधि से बनाई गई है इनकी मूर्तियाँ, और सबसे अधिक किसमें, तांबे में। ठीक है, तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। इनका जो माध्यम है यानी कि P.V_जानकीराम का जो माध्यम है, इन्होंने इसके अलावा सीमेंट में भी काम किया है, मिट्टी में भी काम किया है, सीसा में भी काम किया है, कांस्य में भी, ब्रॉन्ज एंड सिल्वर में भी काम किया है। मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इतने माध्यम में इन्होंने काम किया है।
नेक्स्ट हम पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर अभी तो आपने देखा कि मतलब सबसे ज़्यादा किस में काम किया है, तो कॉपर में काम किया है। अन्य माध्यम सीमेंट, सीसा, कांस्य, सिल्वर, ब्रॉन्ज जो भी है वो इन्होंने काम किया है, ठीक है। सीमेंट में इन्होंने कुछ प्रभावशाली सभी भी बनाए हैं और बिल्लियों के भी मूर्तियां बनाई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा। और इन्होंने इसके अलावा उल्लू, गिद्ध, ईसा मसीह, वर्जिन तथा हिंदू देवी देवताओं की धातु मूर्ति शिल्प भी विशाल पैनल में निर्मित की गई है, ठीक है। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। एक बार और रिपीट कर देती हूँ, जैसे कि इन्होंने, आपको पता है कि इनका माध्यम कौन सा है, जो प्रिय माध्यम है, प्रमुख माध्यम तांबा है। इसके अलावा इन्होंने सीमेंट में भी काम किया। जो सीमेंट में इन्होंने काम किया है तो यहाँ पे प्रभावशाली सभी चित्र बनाए हैं, वो सभी मूर्ति शिल्प बनाई है और बिल्लियों की भी मूर्तियाँ बनाई हैं। इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने उल्लू, गिद्ध, ईसा मसीह, वर्जिन, हिंदू देवी देवताओं की भी मूर्ति शिल्प विशाल पैनल में बनाई है। यानी कि ये जो बनाई है, ये जो आप देख रहे हैं उल्लू, गिद्ध, ईसा मसीह, ये जो है इन्होंने मतलब धातु में बनाई है, यानी कि तांबे में बनाई है। तो इन्होंने विशाल पैनल पर ये निर्मित किए हैं, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे 1964 से 1966 में अब इनका पूरा जो इतना जो माध्यम है, देखो यहाँ पर जो पॉइंट पूछने वाले हैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर पूछेगा, या तो फिर P.V_जानकीराम का स्थान पूछ सकता है कि ये कहाँ से हैं। दूसरी चीज़ पूछ सकता है कि इनका प्रमुख माध्यम क्या है, माध्यम पूछ सकता है, ठीक है, ये चीज़ पूछ सकता है। दूसरी चीज़ पूछ सकता है कि इनकी प्रसिद्धि किस में है, ये चीज़ पूछ सकता है, या फिर इनकी तकनीक पूछ सकता है। बस तीन पॉइंट तो आप बिल्कुल यहाँ से एकदम रेडी कर लीजिएगा। यहाँ पर आपका ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर पुरस्कार की तरफ से। तो पुरस्कार है यहाँ पर 1964 में, 1966 में इन्होंने राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा राष्ट्रीय कला पुरस्कार प्रदान किया गया। ये नहीं कि मतलब 1964 में और 1966 में दोनों ही बार मिला था, मतलब ये कह सकते हैं 1964 में और से यहाँ पे 96, यानी कि बीच में अभी किसी को नहीं मिला है। उसके अलावा यहाँ पर इतने वर्षों में यहाँ पर जो तीन वर्ष के समय में यहाँ पर राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा इनको राष्ट्रीय कला पुरस्कार प्रदान किया गया था, ठीक है। चलिए तो अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर जो 1965 में इन्होंने हैदराबाद आर्ट सोसाइटी का रजत पदक भी प्राप्त किया है और यहाँ पर 1965 में 1966 से यहाँ पे ललित कला अकादमी मद्रास से राज्य पुरस्कार भी इनको मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग पुरस्कार याद कर लेना, सबसे ज़्यादा यही वाला इंपॉर्टेंट है, सॉरी ये वाला, ठीक है, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी, ये पुरस्कार इंपॉर्टेंट है। बाकी अब हम देखते हैं इनकी मूर्ति शिल्प। तो मूर्ति शिल्प में इनकी कौन सी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इनकी वुमेन है कॉपर शीट में बना है, किंग है, ये एग्जाम में आ चुका है।
ठीक है, कॉपर एंड एनामल में है। और एक है आपका यहाँ पर, ये मैंने कट कर दिया है, उल्लू है, यहाँ पर कॉपर शीट, बिल्ली कॉपर शीट में बना है, कालिया मर्दन है, ये आपका कॉपर शीट और ब्रॉन्ज में बना है, ठीक है। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा याद करने वाला है जो मूर्ति है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है गणेश की, जो किस में बना है आपका रिपूजे माध्यम में बना है और ऑक्सीडाइड तांबा में बना है। और ये कहाँ पर संग्रहित है, तो एन जी एम ए में संग्रहित है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। ये पॉइंट तो आप बिल्कुल बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, बहुत बार एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है। ये गणेश वाला तो बहुत बार एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर देवी भक्तों के साथ यहाँ पे कॉपर ब्रॉस है और यहाँ पर मैडोना एंड चाइल्ड है, फ्लूट प्लेयर है। फ्लूट प्लेयर तो बहुत लोगों ने बनाया है, अमरनाथ सहगल ने भी बनाया है और यहाँ पे धनराज भगत ने भी बनाया है और इवन यहाँ पर P.V_जानकीराम का भी है, ठीक है। तो सबके अलग-अलग माध्यम है यहाँ पर, ये भी याद रखिएगा। तो फ्लूट प्लेयर भी बनाया है इन्होंने, बांसुरी वादक, ठीक है। और बाकी कृष्ण गरुड़ और ईसा मसीह, इससे पहले मैंने ऊपर बता ही दिया था कि इन्होंने यहाँ पर कृष्ण गरुड़ ईसा मसीह इस पर चित्र बनाए हैं, सॉरी मूर्ति शिल्प बनाए हैं, तो उसको भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो यहाँ पर फिर से आपको रिपीट कर देते हैं, P.V_जानकीराम से आपको याद करना है कि इनका जो प्रमुख माध्यम है कौन सा है, तांबा माध्यम है। और बाकी आपको याद रखना है कि कौन से विधि में काम करते थे, रिपूजे विधि में काम करते थे, ये याद करना है। और ये कहाँ से हैं, तो ये चेन्नई से हैं। और ये शिक्षण कहाँ से करते थे, तो भी, भी आपका चेन्नई ही है, ठीक है। यहाँ पर कभी-कभी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि इनकी शिक्षा कहाँ से हुई है या फिर इनकी जो प्रधानाचार्य हैं वो कहाँ थे, कहाँ के शिक्षक थे, ये एग्जाम में बहुत बार पूछ लिया जाता है। तो जितने भी कलाकार हैं आप सब उनके यहाँ पर जो इनका कार्य क्षेत्र है वो ज़रूर याद रखना कि कौन-कौन से में किस में कार्य किया है, ये ज़रूर आप याद कर लेना, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट artist की तरफ बढ़ते हैं, सुब्रयालु धनपाल। चलिए तो सुब्रयालु धनपाल की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर। तो इनका सबसे पहले हम देखते हैं टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड है यहाँ पर 1919 से लेकर 2000 है। अब इनका जन्म कहाँ हुआ है, 1919 में तमिलनाडु में हुआ है। और इनका शिक्षा और शिक्षण तो अभी तो आपने भी देखा था चेन्नई में P.V_जानकीराम, तो इनका भी मद्रास कला विद्यालय, इनका भी यहाँ पर शिक्षा हुई है और शिक्षण भी, ठीक है। तो सुब्रयालु धनपाल फिर ये भी आपके मद्रास कला विद्यालय से हो जाएंगे। और यहाँ पर ये प्राचार्य भी रहे थे, यानी कि शिक्षा और शिक्षण दोनों ही कार्य किया था, ठीक है। तो ये चीज़ याद हो गया। अब हम बात करते हैं कि इनके गुरु, जो पहले इनके गुरु थे, जिन्होंने मतलब कहने पर जो इनके प्रिंसिपल थे जहाँ पर ये, अ, शिक्षा लेते थे, वहाँ के प्रिंसिपल ने बोला कि आप मूर्ति कला का मतलब कोर्स करिए या फिर डिप्लोमा लीजिए। तो ये यहाँ पर डीपी राय चौधरी के पर इन्होंने शिक्षा ली थी, गुरु इनके थे। उसके बाद यहाँ पर K.C.S_पनिक्कर, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, इनका जो शिक्षा है याद रखिएगा, मद्रास कला विद्यालय, प्रचार भी याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए, तो इन्होंने प्रारंभ में पल्लव एवं चोलकालीन मूर्तियों के ग्राफिक माध्यम में संवेदनशील रेखाएं किए। यहाँ पर देखो क्वेश्चन पूछने का कैसे पूछ सकते हैं कि कौन से कलाकार, मतलब कौन से कलाकार ऐसे थे जो पल्लव और चोलकालीन मूर्तियों में ग्राफिक माध्यम में इन्होंने काम किया था, रेखांकन किए थे, तो वो कौन से थे? तो आप लोग बता सकते हैं S धनपाल, ठीक है। चलिए, तो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, ये अकादमिक यथार्थवादी परंपरा को तोड़ने वाले ये क्या थे? एक प्रथम मूर्तिकार थे। यहाँ पर ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से ऐसे कलाकार हैं जो अकादमिक यथार्थवादी की परंपरा को तोड़ने वाले कला, जो प्रथम मूर्तिकार थे, वह कौन से कलाकार हैं जो अकादमिक यथार्थवादी की परंपरा को तोड़ने वाले देश के प्रथम मूर्तिकार हैं? तो कौन हो जाएंगे यहाँ पर? S धनपाल हो जाएंगे, ठीक है। S धनपाल को भी याद रखना और साथ साथ में याद रखिएगा कि ये S धनपाल क्या है, यहाँ पर मूर्तिकार हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए, तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ है, यहाँ पर इन्होंने अत्यंत सरल मुखाकृतियों का निर्माण किया है, ठीक है, ये भी पॉइंट याद रखिएगा। चलिए, तो यहाँ पर इन्होंने मूर्ति शिल्प की परंपरा को आधुनिक अर्थ दिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, ये पॉइंट आप लोगों को जो मैं बताती जा रही हूँ उसको बस आप लोग याद रखना, वही चीज़ है यहाँ पर भी कह रहा है 1966 में चोल मंडल यहाँ पे ग्राम की स्थापना के समय, यानी कि जब वो चोल मंडल की स्थापना करी थी किसने, K.C.S पनिक्कर में, उसके ये क्या थे, संस्थापक सदस्य भी बने थे। कौन? सुब्रालू धनपाल, यानी कि S धनपाल। यहाँ पर आपको देखो कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से ऐसे कलाकार हैं जो मतलब किसके, चोल मंडल के, जो चोल मंडल ग्राम के सदस्य भी रहे। हो सकता है कि आपका P.V_जानकीराम रख दे, सुब्रालू धनपाल रख दे, मदन लाल भटनागर रख दे, तो यहाँ पर आपको पहचान, पहचान सकते हैं। अगर आपने पढ़ा होगा तो आप लोग तुरंत बता देंगे कि, कि हाँ कि S धनपाल रहे थे। अगर जिसने नहीं पढ़ा होगा वो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप तभी कहती हूँ कि मेरिट बनाने के लिए आप थ्योरी ज़रूर पढ़िएगा, थोड़ी इतना पढ़ने में टाइम नहीं लगेगा। मैं आपको डेली artist देती जाऊंगी, आपके पूरे artist करा दूंगी, एक भी artist का क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए, तो नेक्स्ट है हम यहाँ पर देखते हैं पुरस्कार। पुरस्कार है यहाँ पे 1962 में यहाँ पे राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा इन्हें पुरस्कार मिला था। कब? 1962 में मिला था। ललित कला अकादमी नई दिल्ली वाला तो आप जरूर याद रख लेना, एग्जाम में पूछ जाता है कि किसे यहाँ पर राष्ट्रीय ललित कला अकादमी का नई दिल्ली का पुरस्कार मिला था, ये पूछ लिया जाता है। और 98 में ललित कला अकादमी तमिलनाडु द्वारा पुरस्कार मिला था, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो अब हम देखते हैं इनकी मूर्ति शिल्प। इनकी मूर्ति शिल्प कौन सी है? मदर एंड चाइल्ड है, Mary and Christ, three figures, village god and cement में टॉयलेट एंड न्यूड। अब इसमें से यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा है वो है यहाँ पर थ्री फिगर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला। थ्री फिगर्स आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो यहाँ पर इसको ज़रूर याद रखिएगा। दूसरा है यहाँ पर सीमेंट में टॉयलेट जो बनाया है ये इंपॉर्टेंट है। एक न्यूड है, बस एक बस यही चीज़ है जो आपको मैंने दो तीन बताई है, उसको तो आप ज़रूर अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो अब हम लास्ट जो है, वैसे अब यहाँ से सुब्रालू धनपाल से आपको याद रख, क्या याद रखना है ये पॉइंट आपको मैं बता देती हूँ, ठीक है। यहाँ पर P.V_जानकीराम से बता दिए हैं, अब यहाँ पे सुब्रालू धनपाल से बता देते हैं कि यहाँ से आपको कौन से पॉइंट याद रखने हैं, ठीक है। सबसे पहले इसमें से पॉइंट याद करना है कि ये कौन से कला विद्यालय के प्राचार्य थे या फिर प्रधानाचार्य थे, तो आप बता सकते हैं कहाँ के, S. धनपाल मद्रास के, ठीक है, ये भी मद्रास के, और यहाँ पर P.V_जानकीराम भी मद्रास के, ठीक है। और ये S. धनपाल है, बाद में ये क्या थे, प्राचार्य हो गए थे। और इनके गुरु, अगर इनके गुरु पूछा जाता है तो गुरु कौन से हो जाएंगे यहाँ पर, डीपी राय चौधरी हो जाएंगे, और दूसरे K.C.S_पनिक्कर, ठीक है। तो K.C.S_पनिक्कर ये जो है इसको आप ज़रूर याद रख लेना, ठीक है। और बाकी अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि इन्होंने मतलब जो है कि चोल मंडल में ये मतलब ये है कि किसके सदस्य बने थे, तो आप बता सकते हैं चोल मंडल, ठीक है, ठीक है। आप लोगों को अभी अभी तो बताया था मैंने चोल मंडल जो ग्राम की स्थापना करी थी किसने, K.C.S_पनिक्कर, ये उसके क्या थे, संस्थापक सदस्य थे। चोल मंडल के क्या थे, संस्थापक सदस्य थे, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, चोल मंडल के संस्थापक सदस्य। कुछ बच्चे कह रहे थे मैम उर्दू लिखती हैं, हाँ <laughs> चलिए उर्दू नहीं, थोड़ी सी राइटिंग थोड़ी सी इस पर हो नहीं पाती है। चलिए तो कोशिश करेंगे अच्छा से लिखेंगे कि ताकि आपको और ज़्यादा समझ में आए, ठीक है। चलिए तो चोल मंडल ग्राम के ये क्या थे, संस्थापक सदस्य थे S. धनपाल, ठीक है। इसमें से सबसे ज़्यादा ये वाला इंपॉर्टेंट है। बाकी इनको राष्ट्रीय ललित कला अकादमी का पुरस्कार मिला था 1962 में मिला था, इसको याद रखिएगा। बाकी इनकी जो मूर्ति है कौन सी, थ्री फिगर्स, ये वाली, इसको याद रखिएगा, ठीक है। बाकी मैंने आपको पूरा बता दिया है, आराम से इसको पढ़िएगा, अच्छे से पढ़िएगा। बस सबसे ज़्यादा S. धनपाल को यही पूछा जाता है कि कौन सी इनकी जो या तो मूर्ति पूछ ली जाती है या तो फिर पूछ लिया जाता है कि कौन से कलाकार है, मूर्तिकार है, छापाकार है या फिर चित्रकार है, इसी टाइप से पूछ लिया जाता है। चलिए तो लास्ट है हमारा रविंद्र रेड्डी। देखो यहाँ पे रविंद्र रेड्डी है, जी रविंद्र रेड्डी, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो जी रविंद्र रेड्डी को भी पढ़िएगा। इनका जो जन्म हुआ है 1956 में हुआ है, इनकी अभी डेथ नहीं हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर जन्म है इनका 1956 पे आंध्र प्रदेश, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। कला शिक्षा, देखो कला शिक्षा इनकी, अब देखो अभी आपने P.V_जानकीराम का याद रखा, मद्रास कला विद्यालय, आपने याद रखा रेड्डी, रेड्डी का अलग है, एमएस विश्वविद्यालय है। एक आप लोगों ने याद रखा एस धनपाल, ठीक है, एस धनपाल और P.V_जानकीराम, इन दोनों का क्या था, शिक्षा और शिक्षण चेन्नई था। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर रविंद्र रेड्डी। रविंद्र रेड्डी का चेन्नई नहीं है, ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पर जी रविंद्र रेड्डी है जो मूर्तिकार है, 1956 का इनका टाइम पीरियड है। और ये कहाँ के कला शिक्षा इन्होंने ली है, एमएस विश्वविद्यालय में इन्होंने कला शिक्षा ली है, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने 1980 में स्नातक किया और 1982 में स्नातकोत्तर किया और उसके बाद ही ये 1983 में गोल्ड स्मिथ लंदन से यहाँ पर आर्ट, आर्ट एंड डिज़ाइन का डिप्लोमा और सेरेमिक के का भी इन्होंने अध्ययन किया है, ठीक है। ये पॉइंट ज़रूर याद रखिएगा। इसमें से सबसे ज़्यादा याद करने का पॉइंट है रविंद्रनाथ रेड्डी का, जो आप याद रखना है, इनकी कला शिक्षा कहाँ से हुई है, एमएस विश्वविद्यालय बड़ौदा से हुई है। यहाँ पर एक पॉइंट आपका बनता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर रेड्डी को ओवर लाइफ साइज रंग स्मृति गोल्ड लीफ और सजी धजी नारियों में मूर्तियों की एक अनी, अनोखी कामुकता है, ठीक है, यानी कि इनको और artist की तरह अलग एक विशेषता देखने को मिलेगी। गोल्ड लीफ और सजी धजी नारियों का मूर्तियों में एक अनोखी कामुकता इनको देखने को मिल जाती है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर कि ये भारतीय देवी देवताओं को समकालीन दुनिया में लाते थे, यानी कि जो देवी देवताओं के चित्र है, जो भी मूर्तियां हैं, उनको मतलब जो अभी वर्तमान में जो चल रहा है समकालीन दुनिया में लेकर आते हैं और मतलब स्त्रियों को देवी में बदल देते हैं, ठीक है। यानी कि जो मूर्तियां बनाते हैं, यानी कि जो इस देवी देवता हों उनको बिल्कुल जो प्रेजेंट के टाइम में उनको उस रूप में दिखा देते हैं और यहाँ पे जो स्त्रियां हैं उनको देवी में बदल देते हैं, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला पॉइंट है, इसको याद रखिएगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर ये फाइबर ग्लास, फाइबर ग्लास है कि सभी बनाते थे। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर रविंद्र रेड्डी, रविंद्र रेड्डी है सबसे ज़्यादा उनका प्रिय माध्यम कौन सा हो जाएगा, फाइबर ग्लास हो जाएगा, और P.V_जानकीराम का तांबा हो जाएगा, याद रखिएगा कॉपर। ये फाइ-, फाइबर ग्लास है, इन्होंने सभी बनाए हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं यहाँ पर मूर्ति शिल्प। मूर्ति शिल्प कौन सी है यहाँ पे, वुमेन एंड चारपाई मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फोक एंड पॉप है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी ज़रूर याद रखिएगा। The standing girl with a, with the umbrella, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर आपको सभी देखने को मिल जाएगी, पाँच के पाँच जितने भी हैं यहाँ पर आप उसको सब याद कर लेना, क्योंकि यहाँ पे रविंद्र रेड्डी की सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है अगर देखा जाए तो एक सिटिंग वुमेन है, एक यहाँ पर वुमेन <coughs> बीच में बीच में खांसी आ जाती है। <laughs> चलिए, तो यहाँ पे वुमेन और चारपाई है, यहाँ पर वुमेन और चारपाई, इसको याद रखिएगा। फोक एंड पॉप है, standing girl with umbrella, umbrella and sitting women, ये तीन तो आप जरूर याद रख लेना। वुमेन ऑन charpai, the standing girl with the, with the umbrella and sitting women, ठीक है। मैं आपको साथ साथ में पढ़ाती भी जा रही हूँ और साथ साथ में उसको कोशिश करा करिए कि आप लोग याद भी कर लिया करिए, ठीक है। मतलब ये है कि आपको साथ साथ में देखो याद करने का, देखो दोबारा से टाइम कोई भी नहीं निकाल पाता है। जैसे ही क्लास लगा करे आपकी दस बजे, तुरंत आप रेडी हो जाया करें। टेन ओ क्लॉक तो टेन ओ क्लॉक, एकदम शार्प टेन ओ क्लॉक, तो शार्प टेन ओ क्लॉक बिल्कुल एकदम ज्वाइन हो जाया करिए कि ताकि ये भी नहीं दस मिनट एक मिनट दस बजे, क्योंकि प्रीमियर क्लास लग पाएगी, क्योंकि ताकि मुझे आपके नोट्स रेडी करने होते हैं कि ताकि मुझे आपको नोट्स दे दिए जाए। मुझे ऐसी नहीं है, मुझे तो अपना बुक से ही पढ़ा है जो भी पढ़ा है, क्योंकि कभी भी practice set मुझे इतना ज़्यादा नहीं अच्छा लगता है, बाकी बुक ही ज़्यादा पढ़ना अच्छा लगता है, तो मैं बुक से ही ज़्यादा पढ़ती हूँ। तो वही चीज़ है कि आपको मैं ताकि आपके नोट्स बना दूँ और आपके लिए ये प्रोवाइड करवा दूँ, ठीक है। तो कोशिश करिए कि आप बिल्कुल टाइम से ज्वाइन हो जाइएगा, अच्छे से उसको पढ़िएगा, बाकी तो आपका है ही सब कुछ। चलिए, तो कोशिश करा करिए, अगर आपको जो भी प्रॉब्लम है कमेंट में करके ज़रूर बताइएगा। देखो जो भी स्टूडेंट कमेंट करके बता देते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि डेली क्लास करवा, देखो मैं बिल्कुल डेली क्लास करवाती हूँ। अगर आपको कोई भी artist और भी पढ़ने का बहुत मन है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि ये artist नहीं समझ में आ रहे हैं, तो मैं उस artist को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा दूँगी, जो भी artist आपको नहीं समझ में आते हैं। बाकी तो मैं आपको करा ही रही हूँ, ठीक है। तो बाकी उसको पढ़िएगा। बाकी चलिए आपकी क्लास यहीं ख़त्म होती है। बाकी सब लोग अच्छे से पढ़िएगा, मन लगा के पढ़िएगा। दो ही महीने हैं, दो तीन महीने हैं, जितने भी महीने हैं, बस ये मान के चलिए कि दिसंबर मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। अच्छे से पढ़िएगा, सभी को गॉड ब्लेस you, और बाकी पढ़ती रहिएगा। Okay, thank you everyone.